हेलो, तो यहाँ पे देखिएगा बैंक निफ्टी का चार्ट लगा रखा है, ठीक है। अभी बैंक निफ्टी में अगर आपके पास सीई का पोजीशन होल्डिंग में है तो फिर आपको क्या करना चाहिए, कौन सी जगह पे आपको इसे एग्जिट करना चाहिए, वो हम देखने वाले हैं। उसके साथ साथ हम ये भी देखने वाले हैं यहाँ से कि जो नया पीई का एंट्री आपका बनेगा, तो नया पीई का एंट्री आपका कहाँ पे बनेगा, इसके पीछे का लॉजिक क्या रहेगा, पूरा डिटेल में बात करने वाले हैं, ठीक है। तो ध्यान से देखना है वीडियो को। उसके साथ साथ यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे काफ़ी बढ़िया सा कन्फ्यूजन वाला मोमेंटम है, ठीक है। अभी अगर कन्फ्यूजन वाला मोमेंटम यहाँ पे जनरेट हो चुका है तो यहाँ पे कहीं ना कहीं एक तो आपको सी का जैकपॉट मिलेगा या फिर आपको पी का जैकपॉट मिलेगा। अब ये कौन से साइड पे मिलेगा, इसके पीछे लॉजिक, इसके पीछे रीजन एंड इसके पीछे लेवल, ये तीनों चीज़ें निकल के आएगी, ठीक है। तो हम एक दो तीन ये तीनों चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं वन बाय वन, ओके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। एंड उसके साथ में ये हमारा Free Telegram चैनल है, अगर आपने इसमें ज्वाइन नहीं किया तो यहाँ पे आकर के आप ज्वाइन हो जाइए। मॉर्निंग में हमने एक लेवल अपडेट दिया था लगभग 450 के आसपास, एंड जिसने आज यहाँ पे 529 का कुछ हाई लगा दिया है, तो इजीली हमने काफ़ी बढ़िया सा गेन यहाँ पे कर लिया है। उसके साथ में जो हमारा प्रीमियम ग्रुप होता है उसके अंदर हमने एडवांस अपडेट किया है। अब एडवांस अपडेट करने के बाद वहाँ पे ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है कि जो आपको थोड़ा सा एडवांस में सीखने मिलती है। अब यहाँ पे अगर आपने कल वाला वीडियो देखा होगा जो हमने यूट्यूब में अपलोड किया था, उसके अंदर हमने क्लियरली बताया था कि एक ट्रैप मोमेंटम यहाँ पे जनरेट होने वाला है मार्केट में। अब ये जो ट्रैप मोमेंट जनरेट होने वाला है मार्केट में, उसके साथ साथ मैंने आपको यहाँ पे बहुत से बार एक इंपॉर्टेंट लॉजिक एक्सप्लेन किया है, एंड वो लॉजिक आज मैं आपको वापस एक्सप्लेन यहाँ पे करूँगा क्योंकि मुझे पता है बहुत से लोग उस लॉजिक को मिस कर जाते हैं। लॉजिक हमारा काफ़ी बड़ा सिंपल सा है एंड वो लॉजिक काम करता है ट्रेंड लाइन के बेसिस पे। अगर ट्रेंड लाइन के आसपास से मोमेंटम चल रहा है तो कहीं ना कहीं ये एक आपके लिए ट्रैप का इंडिकेशन है, एंड उसके साथ में यहाँ पे आपको एक नो ट्रेड जोन का इंडिकेशन भी मिल चुका है। अभी नो ट्रेड जोन का इंडिकेशन, उसके साथ में एक ट्रैप जोन का इंडिकेशन अगर आपको मिलता है तब जाकर के आप एक बढ़िया सा प्रॉफिट साइड में जा सकते हो। मतलब कि आपके जो लॉसेस होते हैं वो लॉसेस आपके कम हो सकते हैं एंड प्रॉफिट के साइड में काफ़ी बढ़िया सा इंक्रीज आपको देखने मिल सकता है। अभी अगर हम देखेंगे तो मार्केट्स ने आज क्या किया, मार्केट्स ने आज कैसे ट्रैपिंग किया मोमेंटम, वो हम देखने की यहाँ पे कोशिश करते हैं। उसके साथ में हम ये भी समझने की कोशिश करते हैं कि मार्केट्स में ऐसा क्या हो रहा था जिसकी वजह से मार्केट ट्रैप करने वाला था। अभी अगर आप ध्यान से देखते हो, अगर आप ये वीडियो को ध्यान से समझते हो तो जो भी यहाँ पे पीई साइड का एंट्री है वो कैसे बना है। देखो, जो पीई साइड का एंट्री यहाँ पे बना है वो बना है on the basis of logic जो हमने यहाँ पे डिस्कस किया हुआ है अर्लियर, ठीक है। अब अर्लियर का मतलब यहाँ पे ये आता है कि हमने यहाँ पे लॉजिक आपके साथ बताया गया था, ठीक है। <clears throat> यहाँ पे मैंने आपको लॉजिक में क्या बताया था कि जो अभी फ़िलहाल मार्केट का जो ट्रैपिंग वाला मोमेंटम जनरेट हो रहा है वो कहीं ना कहीं एक डाउन साइड में हमें देखने मिल रहा है। ओके, उसके साथ में ये मोमेंटम आप देखिए, मार्केट्स को कहीं ना कहीं नीचे जाने का है, लेकिन यहाँ पे बहुत से लोग क्या कर रहे हैं, अभी भी वो यहाँ पे कंफ्यूज में है कि मार्केट नीचे जाएगा या फिर नहीं जाएगा, और इसी का फ़ायदा उठाते हैं कौन से लोग, बायर लोग। और बायर लोग क्या करते हैं, मार्केट्स को कहीं ना कहीं ऊपर लेकर के सभी पीई वालों का स्टॉप लॉसेस हिट करवा देते हैं। एंड इसका बेस्ट एग्जांपल हमारे पास यहाँ पे भी है। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखते हो, ठीक है, ये वाला एग्जांपल आप देखिए, ध्यान से देखिए इस जगह पे, ये आपको लगता नहीं है कि मार्केट यहाँ से बहुत ज़्यादा डाउनफॉल करने वाला है, है ना। एग्जैक्टली यही चीज़ आपको दिखाई जाती है कि मार्केट्स में यहाँ से बहुत बड़ा डाउनफॉल होने वाला है, यहाँ पे मार्केट यहाँ पे बहुत ज़्यादा डाउनफॉल कर सकता है। एंड जैसे ही यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग आ जाते हैं मार्केट में, अपने पीई साइड का एंट्री बनाते हैं, तो पीई साइड का एंट्री बनने के बाद मार्केट क्या करता है, इन सभी लोगों के स्टॉप लॉसेस हिट करवा देता है। अगर ये सभी लोगों के स्टॉप लॉसेस हिट हो जाते हैं तो मार्केट्स के अंदर ये लोग वापस से री एंट्री करने का प्लान नहीं करते। और उस केस में होता ये है कि जिसने भी सीई परचेस करके रखा हुआ है उन लोगों को हेवीली प्रॉफिट हो जाता है। लेकिन ये इनको हेवी प्रॉफिट होने का रीज़न क्या था, क्योंकि यहाँ पे ट्रैप होना था। अभी यहाँ पे भी ट्रैप कैसे हुआ, तो उसका लॉजिक मैंने आपको बता दिया है कि यहाँ पे अगर आपको ट्रैप के लॉजिक से बचना है तो सिंपल सा ट्रेंड लाइन का लॉजिक आपको फॉलो करना पड़ेगा। अब ट्रेंड लाइन का लॉजिक सिंपल होता है, अगर ट्रेंड लाइन के आसपास ऊपर नीचे अगर मार्केट घूम रहा है तो इसका इंडिकेशन होता है एक ट्रैप, मतलब ये आपको ट्रैप करने वाला है जल्दी ही। उसके बाद में यहाँ पे आपको आइडेंटिफाई हो जाता है नो ट्रेड, ठीक है, नो ट्रेड आपको आइडेंटिफाई हो जाएगा, ट्रैप आपको आइडेंटिफाई हो जाएगा। उसके साथ में आपको यहाँ पे लेवल आइडेंटिफाई हो जाएगा एंड लेवल के बाद आपको यहाँ पे लॉजिक तो मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है, ठीक है। अभी अगर हम देखेंगे कि अभी फिलहाल के हिसाब से मार्केट्स के अंदर कैसे मोमेंटम चल रहा है, मार्केट क्या कर रहा है, मार्केट का सेंटीमेंट क्या हो सकता है, तो अभी के हिसाब से अगर आप देखोगे तो हमारा इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या है। तो इंपॉर्टेंट लेवल्स की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो कहीं ना कहीं ये लेवल्स अगर आप देखोगे, ये दोनों लेवल्स, तो 47,680 एंड 47,627, ये दोनों लेवल्स हमारे पास अभी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अब ये दोनों लेवल्स इंपॉर्टेंट होने का लॉजिक क्या है, ये दोनों लेवल्स इंपॉर्टेंट किस लिए है, इसका पीछे इंपॉर्टेंट रीज़न क्या है वो समझो। अब देखिए दोनों का लेवल का अभी लॉजिक समझना है हमें, तो वीडियो को ध्यान से देखना है ताकि आप मिस ना करो। उसके साथ में Free Telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो उसे भी ज्वाइन कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर मार्केट 627 के नीचे आने में कामयाब हो जाता है तो हमें कहीं ना कहीं डाउन साइड के जो टारगेट्स है 47,483 का ये देखने वहाँ पे मिल सकता है। लेकिन अगर मार्केट यहाँ पे मार्केट ट्रैप जोन में शुरू हो गया तो मार्केट क्या करेगा, मतलब ट्रैप जोन अगर उसे करना है तो वो क्या करेगा, वो अपने मार्केट्स के हाई को ब्रेक करेगा। यानी कि मार्केट में 47,767 से ऊपर के लेवल्स में आपको काफ़ी बढ़िया से अपर साइड का जैकपॉट देखने मिल सकता है, ठीक है। अभी हमारा डाउनफॉल का लेवल्स आपको पता है कौन सा है, हमारा अपर साइड का लेवल से भी आपको पता है कौन सा है। तो इस बेसिस पे आप इसे समझिए, आप इसे देखिए, मार्केट ट्रैपिंग कैसे करता है, मार्केट का लॉजिक कैसे होता है वो समझिए। एंड लाइव मार्केट में आप अगर इसे आइडेंटिफाई करना सीख जाते हो तो मार्केट्स के अंदर कहीं ना कहीं एक बढ़िया सा प्लान के साथ आप यहाँ पे काम कर सकते हो। ओके, हर बार अगर मार्केट्स को देखोगे तो मार्केट आपको हमेशा कंफ्यूज करेगा, ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, तो फिर उसमें क्या होगा, आप खुद ज़्यादा कंफ्यूज हो जाओगे। तो जितना ज़्यादा आप कंफ्यूज हो जाओगे उतना ज़्यादा मार्केट्स के लिए तो बेहतरीन है, क्योंकि आप जितना कंफ्यूज होगे उतना ज़्यादा मार्केट्स में लोगों को इंक्रीज यहाँ पे होगा, मतलब उनके प्रॉफिट्स इंक्रीज हो गए, ठीक है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे हमने बैंक निफ्टी के बारे में बात अभी कर लिया है। इसके साथ में हम यहाँ पे बात करते हैं निफ्टी के बारे में कि क्या निफ्टी हमारा काफ़ी बढ़िया से अपर साइड पोजीशन के लिए रेडी हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। ओके, उसके साथ में एक बात आपको ध्यान रखने वाली है ट्रेंड लाइन की, तो ट्रेंड लाइन वाले लेवल्स को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। ट्रेंड लाइन ब्रेक हो रहा है तो मार्केट ट्रैप करने वाला है। उसके साथ में यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ट्रेंड लाइन ब्रेक होने वाला था तो मार्केट ने क्या कर लिया था, सबको ट्रैप कर लिया था, ये बात भी आपको ध्यान रखने वाली है। उसके साथ में अभी फिलहाल जो इंपॉर्टेंट लेवल्स होने वाले हैं, जिस तरीके से मार्केट का सेंटीमेंट अभी निकल के आ रहा है वो मैंने आपको बताया है। उसके साथ में मार्केट्स के अंदर यहाँ पे देखिए ये कौन सा है, टोटली Free Telegram चैनल, इसका लिंक अवेलेबल कहाँ पे है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। ये वाले चैनल के अंदर ज्वाइनिंग करने को आपको कोई भी पैसा नहीं देना है, ये टोटली फ्री है। सीखना चाहते हो तो आप हमारे यूट्यूब चैनल से सीख सकते हो, अगर यहाँ पे भी सीखना चाहते हो लाइव मार्केट्स के अंदर तो यहाँ पे भी ज्वाइन कर सकते हो। लाइव मार्केट्स के भी अपडेट आपको यहाँ पे दिए जाता है ताकि आप उसे देखो, उसे समझो एंड उसके बाद आप यहाँ पे सीखते रहो, ठीक है। तो ये फ्री वाला है तो फ्री में भी आप बहुत सी चीज़ें सीख सकते हो। अगर थोड़ा सा एडवांस आपको चाहिए तो फिर आप प्रीमियम ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो प्रीमियम का बात अलग रहेगा, लेकिन पहली बात तो ये है कि आप फ्री में आइए, फ्री में अगर आपको अच्छा लगता है तब जा करके हम प्रीमियम के बारे में देख सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना।